कढ़ी तो हम सभी को ही बहुत पसंद आती है और इसको बनाने का भी तरीका सबका अलग-अलग ही होता है। तो चलिए आज हम बनाते हैं कढ़ी पकौड़ा हमारे स्टाइल में। सबसे पहले हम एक बर्तन में तेल गरम करेंगे। तेल गरम करने के बाद हम उसमें राई मिलाएँगे। राई मतलब सरसों के दाने। सरसों के दाने के बाद हम उसमें दाना मेथी के दाने डालेंगे, कड़ी पत्ता डालेंगे और उसको थोड़ा गर्म होने देंगे। फिर हम आंच बंद करने के बाद एक बर्तन में पानी लेंगे, उसमें हल्दी मिलाएँगे और वो हल्दी वाला पानी हम जो तेल का मिश्रण था उसमें मिला देंगे। फिर हम आँच चालू करेंगे और उस मिश्रण को पकने देंगे। अब कढ़ी का मिश्रण बनाने के लिए हम एक बर्तन लेंगे, उसमें हम डालेंगे दही। दही में हम थोड़ा सा दो चम्मच बेसन ऐड करेंगे। बेसन ऐड करने के बाद हम उस मिश्रण को अच्छे से फेंटेंगे, चलाएँगे। फिर उसके बाद हम उसमें पानी डालेंगे और उस मिश्रण को थोड़ा पतला होने देंगे और उसको हम चलाते रहेंगे। अब ये दही के मिश्रण को हम जो आँच पे रखा हुआ हल्दी वाला मिश्रण था उसमें मिला देंगे। मिलाने के बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर इसको उबाल आने देंगे। चलिए अब हम करते हैं पकौड़े बनाने की तैयारी। तो पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम तेल डालेंगे और उसे आंच पर रख देंगे गर्म होने के लिए। अब पकौड़े के मिश्रण के लिए हम एक प्लेट में बेसन लेंगे। बेसन में हम सौंफ, नमक, लाल मिर्च, थोड़ा सा खाना सोडा और पानी डालकर उसे अच्छे से उसका पेस्ट बना लेंगे। अब ये पेस्ट को हम जैसे पकौड़े तलते हैं वैसे ही कढ़ाई में डाल के इसके पकौड़े बना लेंगे। अब हम बनाते हैं कढ़ी के लिए तड़का। तो कढ़ी के तड़के के लिए हम सबसे पहले एक पैन लेंगे। पैन में हम घी डालेंगे। घी को पकने के बाद हम उसमें राई मतलब सरसों के दाने मिलाएँगे। सरसों के दाने के बाद हम उसमें कड़ी पत्ता, खड़ी लाल मिर्च, हींग, पिसी लाल मिर्च मिला देंगे। उसके बाद ये तड़के को हम लेके जो हमने कढ़ी का मिश्रण बनाया हुआ था उस पर बघार लगा देंगे और उस कढ़ी में जो बने हुए पकौड़े थे उनको मिला के अच्छे से चला देंगे। अब हमारी कढ़ी पकौड़ा तैयार हो चुकी है। अब हम इसे गरम चावल के साथ एंजॉय करेंगे।